नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी जो आपकी क्लासें चल रही है Rajasthan High Court Group D exam 2020 की आपकी क्लासें वो कंटिन्यूस चल रही है। रोजाना आपको एक प्रैक्टिस सेट वो प्रोवाइड करवाया जाता है और बहुत से स्टूडेंट है वो हमारे साथ के स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं और वो अब तक क्या है हमारे साथ ही है और रोजाना क्लासें ज्वाइन करती है। अभी कुछ स्टूडेंट नए जुड़े हैं, वो भी क्या है अभी क्लासेस ज्वाइन करें डेली और अपने नंबर भी देख रहे हैं कि उनके नंबर कितने आ रहे हैं, उनकी तैयारी में कितना प्रभाव पड़ा है, ये चीज़ें आप सभी जानते हैं। तो आपको क्या करना है, डेली क्लासेस ज्वाइन करनी है। ऑफलाइन प्रैक्टिस सेट भी आपको क्या है डेली प्रोवाइड करवाए जाते हैं, अगर आप वो ज्वाइन करना तो चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको दिया हुआ है। अगर आपको इसके बारे में कोई और जानकारी चाहिए हो तो आपको क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करो, आपको सभी जानकारी बता दी जाएगी। एग्जाम डेट के बारे में अगर बात करें Rajasthan High Court Group D की, तो अभी तक आई नहीं है। जब भी आपकी एग्जाम डेट आएगी आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। तो आज आपका जो टेस्ट है ये, ये राजस्थान जीके का टेस्ट होगा और इसमें क्या है रोजाना की भांति हम 20 क्वेश्चन करेंगे इंपॉर्टेंट, जो कि Rajasthan High Court Group D exam 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये 20 क्वेश्चन अगर आप डेली लगाते हो तो रोजाना अगर 20 क्वेश्चन लगाते हो तो आपके 10 क्लास से अगर ज्वाइन कर लिया आपने 200 क्वेश्चन हो जाते हैं। अगर 200 क्वेश्चन भी आप अगर अच्छी तरह से कर लोगे तो ये दो सौ दो सौ के बाहर से कुछ नहीं आएगा, बल्कि आपकी क्लासें वो अभी लगभग 100 से ऊपर क्लासें आपकी हो चुकी है। आज शायद 105वीं क्लास आपकी, और 105 को अगर 20 से गुणा करें तो चुके हो। तो अब आपको अपनी तैयारी पे ज़्यादा ध्यान देना है और रोजाना आपको पढ़ना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस मॉडल पेपर को। शुरू करने से पहले एक बार फिर से सभी को राम राम। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आपको बताना है कि राजस्थान का दक्षिण पूर्वी पठार कहलाता है। बताइए, राजस्थान का दक्षिण पूर्वी पठार कहलाता है, क्या कहलाता है? चारों ऑप्शन में से आपको ये बताना है। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आएगा इसमें। राजस्थान का दक्षिण पूर्वी पठार क्या कहलाता है बताइए, चारों ऑप्शन में से क्या आएगा? चारों ऑप्शन में से तो इसमें आएगा आपका हाड़ौती का पठार, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा आपका इसमें सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य के तीन सबसे बड़े जिले कौन से हैं? बताइए, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य के तीन सबसे बड़े जिले कौन से हैं? चारों ऑप्शन आपको दिए हुए सही जवाब आपको बताना है क्या आ जाएगा इसमें।
क्या आएगा इसमें? क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर बात करें राज्य के तीन सबसे बड़े जिलों के बारे में तो वो है Jaisalmer, Barmer, Bikaner. Option number C आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि सिसोदिया वंश की कुल देवी कौन सी है, बताइए। सिसोदिया वंश की कुल देवी कौन सी है? चार ऑप्शन में से आपको ये बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो सिसोदिया वंश की जो कुल देवी है वो आएगा ऑप्शन नंबर ए बाण माता। क्या आएगा इसमें? Option number A. बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है चूहों की देवी है, चूहों की देवी के रूप में किसको जाना जाता है, यानी कौन सी माता है जो चूहों की देवी के रूप में जाना जाता है उनको? चारों ऑप्शन में से बताइए सही जवाब क्या आएगा इसमें। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब आपको बताना है क्या आ जाएगा इसमें। करणी माता। क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें, करणी माता आएगा। चूहों की देवी वो करणी माता को जाना जाता है और करणी माता जो मुख्य मंदिर कहाँ पे है? देशनोक में। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है गणेश जी का जो प्रसिद्ध मेला कहाँ बढ़ता है, बताइए। गणेश जी का प्रसिद्ध मेला कहाँ बढ़ता है? चारों ऑप्शन में से आपको बताना है सही जवाब क्या आएगा इसमें, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से? गणेश जी का प्रसिद्ध मेला कहाँ बढ़ता है आपको ये बताना है। अगर इसमें बात करें सही जवाब की तो इसमें आएगा आपका सवाई माधोपुर में। ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। बाणगंगा मेला कहाँ बढ़ता है बताइए। बाणगंगा का मेला कहाँ पर बढ़ता है ये बताना आपको। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए, सही जवाब बताना आपको क्या आ जाएगा इसमें। बाणगंगा मेला पूछा आपसे कहाँ बढ़ता है, अगर चारों ऑप्शन में से बात करें सही जवाब की तो ये आपको बताना है क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी जयपुर। क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर सी आएगा आपका। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि मरुभूमि के लोकगीत उनकी किस भावना के परिचायक है। मरुभूमि के लोकगीत उनकी किस भावना के परिचायक आपको ये बताना है। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए, सही जवाब बताना आपको क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से? मरुभूमि के लोकगीत उनकी किस भावना के परिचायक आपसे ये पूछा था, तो इसमें आएगा आपका क्या आएगा? उमंग, वियोग और हृदय की पीड़ा। ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें उपयुक्त सभी। अगर आपने ऑप्शन नंबर डी किया तो आप अपना एक नंबर जोड़ सकते हो। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि अलवर भरतपुर क्षेत्र में होली के अवसर पर नई फसल की खुशी में किया जाने वाला नृत्य कौन सा है, बताइए। अलवर।
जाएगा इसमें? क्या आएगा चार ऑप्शन में से? अगर इसमें बात करें सही जवाब की तो इसमें आएगा आपका बम नृत्य। क्या आएगा? बम नृत्य है जो अलवर भरतपुर के क्षेत्र में होली के अवसर पर नई फसल की खुशी में किया जाने वाला नृत्य है। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी स्थित है, कहाँ पर स्थित है बताइए। राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी कहाँ स्थित है ये आपको बताना है चार ऑप्शन में से। क्या आएगा सही जवाब इसमें? तो अगर बात करें इसमें सही जवाब की तो इसमें आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी बीकानेर में। कहाँ पे? बीकानेर में। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। राव जैतसीरो छंद के रचनाकार थे। राव जैतसीरो छंद के रचनाकार कौन थे? चार ऑप्शन में से आपको सही जवाब बताना है क्या आ जाएगा इसमें। राव जैतसीरो छंद के रचनाकार कौन थे? चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब आपको बताना है क्या आएगा। क्या आएगा इसमें? तो इसमें आ जाएगा आपका Vithu Sujaji, option number D आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि फोलरी स्त्रियों द्वारा कहाँ पहना जाने वाले आभूषण है बताइए। फोलरी स्त्रियों द्वारा कहाँ पहना जाने वाला आभूषण है ये बताना आपको चार ऑप्शन में से। क्या आएगा? फोलरी है वो स्त्रियों द्वारा कहाँ पहने जाने वाला आभूषण है ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें। तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की तो फो-, फोलरी है वो कहाँ पे पहना जाता है? पैर में। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। तुलसी, बजंटी व हालरो शरीर के किस भाग के आभूषण है बताइए। क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तुलसी, बजट्टी व हालरो शरीर के किस भाग के आभूषण है? तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी गले के। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि राजस्थान में तीज श्रावण माह में मनाई जाती है, जबकि कौन से जिले में भाद्रपद की तृतीया को कजली तीज मनाई जाती है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताइए। राजस्थान में तीज वो श्रावण माह में मनाई जाती है, जबकि कौन से जिले में भाद्रपद की तृतीया को कजली तीज मनाई जाती है बताइए। क्या आएगा सही जवाब? कजली तीज पूछा आपसे कहाँ पे मनाई जाती है? भाद्रपद की तृतीया को। तो क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा जोधपुर। क्या आएगा इसमें? जोधपुर। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि निम्न में से किस दिन को अबूझ सावे का दिन कहा जाता है बताइए। निम्न में से किस दिन को अबूझ सावे का दिन कहा जाता है? चारों ऑप्शन आपको दिए हुए सही जवाब बताना आपको क्या आ जाएगा इसमें। क्या आएगा चारों ऑप्शन में से? अबूझ सावे का दिन किस दिन को कहा जाता है आपसे ये पूछा है, चारों ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। तो इसमें अगर बात करें सही जवाब की तो इसमें आ जाएगा आपका सही जवाब अक्षय तृतीया, ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। अब उत्सव का दिन है वो अक्षय तृतीया को कहा जाता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि अरावली पर्वत श्रृंखला की तलहटी में काला गोरा भैरव मंदिर नौ मंजिला मंदिर स्थित है, यह किस जिले में है बताइए। यानी अरावली पर्वतमाला की श्रृंखला की जो तलहटी में काला गोरा भैरव मंदिर है वो नौ मंजिला मंदिर स्थित है, यह किस जिले में आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें, क्या आएगा चार ऑप्शन में से? तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर। अब आपको बताना है कि उदयपुर में स्थित जगत के मंदिरों में वर्तमान में स्थित एकमात्र सुरक्षित माना गया है, बताइए बताइए क्या आएगा इसमें। उदयपुर में स्थित जगत के मंदिरों में वर्तमान में वर्तमान में स्थित एकमात्र सुरक्षित कौन सा मंदिर माना गया है, कौन सा आएगा चार ऑप्शन में से, ये आपको बताना है। क्या आएगा इसमें? जगदम्बिका प्रसाद मंदिर, ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। अब आपको बताना है कि उमराव है, उमराव बताना आपको क्या आएगा चार ऑप्शन में से। उमराव, उमराव क्या है बताइए चार ऑप्शन में से। तो उमराव के बारे में अगर बात करें तो उमराव गिदड़ खेलते समय क्या है, गाया जाने वाला लोकगीत है। ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। गोरबंद गीत मूलतः कहाँ गाया जाता है बताइए। गोरबंद गीत मूलतः कहाँ गाया जाता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए, सही जवाब बताना आपको क्या आ जाएगा इसमें। गोरबंद गीत मूलतः कहाँ गाया जाता है ये आपसे पूछा है, क्या आएगा चारों ऑप्शन में से? तो गोरबंद गीत है वो मारवाड़ में गाया जाता है, कहाँ पर? मारवाड़ में। ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। गोराण गण के रिकत से निज पितृगण तर्पण करूंगा, यह क्रांतिकारी कविता किसकी है बताइए। गोरांगण के रक्त से निज पितृगण तर्पण करूंगा, यह क्रांतिकारी कविता किसकी है, यानी किसने गए थे शब्द, ये आपको बताना है। क्या आएगा इसमें सही जवाब? तो इसमें आएगा Gopal Singh Kharwa, option number B. बढ़ते नेक्स्ट की ओर। सही जवाब बताइए क्या आ जाएगा इसमें। एक तरफ स्वतंत्रता सेनानी दे रखे हैं, एक तरफ जेल दे रखे हैं। केसरी सिंह बारहठ हजारीबाग, गोपाल सिंह खरवा टोडगढ़, प्रताप सिंह बारहठ बरेली, अर्जुन लाल सेठी जोधपुर सेंट्रल जेल है, ये नहीं आएगा इसमें। कहाँ पे आएगा ये? ये थे वेलोर मद्रास में, वेलोर मद्रास में आएगा यहाँ पे। तो ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा इसमें आपका बिल्कुल सही जवाब। तो ये तो थे आपके राजस्थान जीके के 20 क्वेश्चन जो कि Rajasthan high court group D exam 2020 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आपको बताना है कि इन बीच में से आपके कितने नंबर आए, आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में आपको इधर एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको क्या प्रेस कर लेना है, ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाला जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो क्लास ज्वाइन कर सको। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।